नामस्ते मित्रों हम बात करेंगे मृतक सराद के उपर स्रीराम आरेजी के एक छोटी सी पुस्तक है आपके सामने प्रिस्तुत है मृतक सराद पर 21 प्रशन उठाए होना अगर यह पुस्तक आपको चाहिए तो आप अमर स्वामी प्रकासन से ले सकते हैं बहुत अच्छी पुस्तके चापते हैं बहुत जबरदस्त चोटी चोटी पुस्तके आप मंगवा सकते हैं प्रशन नमबर एक उठाया है पितर संजय मृतकों की है या जीवितों की यदि जीवितों की है तो मृतक सराद व्यर्थ होगा यदि मृतोकों की है तो ये जुर वेद के आपर तीन प्रमान दिये गए हैं इत्यादि वेद मंत्रों से पितरों का गर्वदान करना अन जल दूद आधी का सेवन करना आना जाना बोलना आधी क्रियाई करने वाला बताया गया है जो की मृतोकों में संबव नहीं है इससे पितर संज्याद जीवितों को ही सिद्ध है अधा मृतोकों का स्राद करना एवेदिक कर्म है जीवात्मा की गती प्रश्न नंबर दो जीवात्मा की गती जब निज करम अनुशार होती है तो मृत्यक स्राद की क्या विशक्त है अगर जीवात्मा की कति निजक स्वैम के कर्म के अनुसार होगी तो फिर स्राद करने से कोई फाइद ही नहीं है कर्म का फल तो मिलेगा प्रश्न नमबर तीन उठाया जब जीवात्मा में लिंग वेद नहीं होता तो सरीर त्यागने के बाद उसे पितर आदी मानना केसे बनेगा उपनिशद में जीवात्मा को कहा गया है स्वेता स्वेतर उपनिशद का प्रमाणा आपके सामने प्रिस्तुत है जीवात्मा स्त्री पूरुस नपुन सक बेदवाला नहीं है वह जिस जिस सरीर में जाता है वेसा ही तहलाता है परशन नमबर चार सरीर त्याग के पस्चाद जीवात्मा के लोकी के सम्मन्द पिता पुत्रादी के नश्ट हो जाते हैं तो उनके पुत्रादी के दिये पदार्द वे केसे प्राप्त कर सकते हैं प्रिश्ण नमबर पाँच जो ऐ विवाहित रहते हुए मर जाते हैं उनके पितर मरने के बाद पुरानी कलपन अनुसार उनकी आत्मा के न बनने से उनकी मुक्ष कैसे होगी बिसम पिता महवे सुकदेव जी के क्या गति हुई होगी जिनका वनसनास हो जाता हैं क्या वे पित नहीं होता हैं किनकी मुक्ष हो जाती हैं इसका पता लगाने का क्या साधन आपके पास है और बिना पताय लगाए मृतक का सुराद करना निरर्थक जो नहीं है प्रिश्ण नमबर आग प्रिश्ट नगरों में एक ही दिन एक ही समय उनका सराद करे तो उनकी आत्मा चारोस तानों पर सराद गरन करने वा खाने को केसे जा सकेगी क्योंकि एक देशिये जीव इस समय एक ही स्थान पर विद्यमान हो सकता है। स्राद का अधिकार सबी जातियों को क्यों नहीं है जिन जातियों को स्राद का अधिकार नहीं होता उनके पितर तो भूके ही मरते होंगे या दूसरों का माल चीन कर खाते होंगे उसे दसा में उनके जगडे फिसाद की सांती कौन कैसे करता होगा मरने के बाद भी जीवों में उंच नीच का भेद कायम रहना आप क्यों मानते हैं प्रिश्ण नमबर 13 मरने के बाद लापता जीवात्माओं के पास पंडिजी कसराद का माल टाल पहुँचा देते हैं इसका प्रमान क्या है जब लापता सरीर विहिन जीवात्माओं के पास आप माल पहुँचा मानते हैं पहुँचा ना मानते हैं तो परदेश गए लोगों के नाम पर भूजन की धाल भी क्यों नहीं पहुँचा कर उन्हें भूग प्यास से त्रिप्त कर देते हैं कवव और पितरों का स्राद से क्या सम्मंद है जो स्राद में कोवे को भोजन कराया जाता है क्या वे पितरों के प्रतिनीदी हैं वरसा रितु में वरसा रितु में क्वार में तता जब नदी तालों में सरवत्र जल भरा रहता है आकास में बादल पानी लिए खड़े रहते हैं तो जलदान पितरों को करने की क्या विशकता है गिर्समी की प्रचंड गर्मी में चेश्ट बेसाक में जलदान क्यों नहीं किया जाता जबकि पानी की सबी को सक्त जरुरत होती है वर्स बर में केवल एक बार खिला करके पितरों को साल बर के लिए भूका मारना और अपना पेट दिन में तीन बार रोजना भर पेट भोजन करते तरके भर रहना अपने बुजुर्ग पितरों के साथ निक्रिश्टतम मजाग नहीं है क्या खुद खावे और पितरों को भूका मारे क्या पितरों का हाजमा इतना खराब होता है कि एक बार खाकर साल बर तक उनके हजम भी नहीं करवाते प्रिशन नमबर अठारा महाबारत अनुसासन पर्व अध्याई नमबर 32 में लिखा है चिकित्सक मंदिर का पुजारी दूद वेजने वाला गाइत्री जाव तता संध्या करिकने वाला वेतन लेकर पढ़ाने वाला इन ब्रामनों को यज्यदान वैसराद में नहीं बुलाना चाहिए यदि इनको बुलाया जावे तो दान का फल नश्ट हो जावेगा तत्था यज्यदान वैसराद करने वाले के फितर घूर नरक में जाते हैं प्रशन यह हैं कि उप्रोक्त कर्म करना पुरान पढ़ना आप भी महापाप कर्म है जो वेशा करने वाले की महापापी माना है तो इनको स्रादादी में बुलाने का पाप तो स्राद करता द्वरा किया जाता है तो उनकी कर्म का फल स्वय में बीना किये पितरों को क्यों भोगना पड़ता है चबिकी महापारत वन पर्व अध्याई नंबर स्लोक नंबर गीता प्रेस में आपके सामने प्रमान दिया है ये स्लोक और ये अध्याई है स्लोक है इसका अर्थ लिखते हैं एक सरीर त्याग कर दूसरे सरीर को जीव तक्षन ग्रहन कर लेता है वह बिना स्तूल सरीर के आस्रे बिना एक शण न भी नहीं रहता गीता अध्याई नंबर दो स्लोक नंबर बाइस ने जीव की तुरंत पुनर जनम के पुष्टी की है तब पुनर जनम प्राप्त जीवों के लिए सराद करना मिथ्या करम क्यों नहीं है क्योंकि प्रटेक्श में जनमे हुए बालक बालकों तता बड़ों को किसी को भी उनके पूर्व जनम के स्तान में स्तान में दिया हुआ स्राद पदार्त नहीं पहुंचता है बतावे कि पितर से ततपर्य आपका जीवात्मा से है या सरीर से है जीव सेयुक्त सरीर से है या जीवात्मा से है तो मरने के बाद रिस्ता ही समाप्त हो जाता है यदि सरीर से है तो वह बस्म होकर समाप्त हो जाता है यदि जीव सेयुक्त सरीर से है तो पितर जीवित पुरुस हुए ने की मृतक तब स्राद मुर्दों के नाम पर गलत होगा प्रश्ण नमबर अंतिम 21 बविश पुरान ब्रह्म पर्व अध्याई नमबर एक सूप चूर्या सी स्लोग नमबर चपन नहीं उनसाट में लिखा है जो ब्रह्मन मुर्दे की निमित स्राद का अन सराब वे मांस का सेवन करे वे तीन दिन उफवास करे एक दिन जल में बेठा रहे तब सुद्ध होगा इस स्पष्ट ही कि स्राद भोजन किसी भी ब्रह्मन को नहीं करना चाहिए तब क्या पराणिक ब्रामन सुराध खाकर उक्त प्रकार से प्रश्चित करते हैं। उपरोक्त प्रिश्णों को यतोचित सह प्रमान उत्तर देने वाले सज्जनों को उचित इनाम दिया जाएगा। लाजपत राय जी अगरवाल अमर स्वामी प्रकासन से हैं इनके फोन नंबर ये आपके सामने नीचे हैं आप इनको कोल करके इन पुरुष्णों का उत्तर दे दीजिए और आप अपना उचिते नाम ले जाईए आपका अपना यूट्यूब चैनल है